और अब ग्राउंड रिपोर्ट, कोरोना का हाल आपके राज्य में क्या है ये जानने के लिए चलते हैं हमारे साथ मध्य प्रदेश का हाल बताने के लिए भोपाल से मनोज शर्मा जुड़ रहे हैं। यूपी का हाल बताने के लिए लखनऊ से हमारे साथ अजीत सिंह हैं। उधर हरियाणा का हाल बताने के लिए हमारे साथ चंडीगढ़ से मोहित मल्होत्रा हैं। गुजरात में क्या हो रहा है कोरोना का, अहमदाबाद से जनक दवे बता रहे हैं हमें। हमारे साथ कोलकाता से आशिका सिंह जुड़ रही हैं पश्चिम बंगाल में कोरोना की ग्राउंड रिपोर्ट बताने के लिए। दिल्ली में क्या हो रहा है, हमारे साथ प्रियंका कांडपाल जुड़ रही हैं। और मुंबई में यानी महाराष्ट्र में क्या हो रहा है वो दिवाकर बताएँगे। आ, सबसे पहले आपके पास ही चलते हैं अजीत, क्या खबर आज की, आज की क्या रिपोर्ट है उत्तर प्रदेश की?
देखिए, बिल्कुल किशोर, उत्तर प्रदेश में 1200 का आंकड़ा पार हो गया और सबसे ज्यादा जो कोरोना पॉजिटिव मरीज थे वो आगरा में आए और 33 कोरोना पॉजिटिव मरीज रायबरेली में आए, जिसमें से 31 जमाती हैं। उनके जो साथ के लोग हैं उनकी हिस्ट्री है, उसको सरकार खंगाल रही। इसके बाद अगर प्रयागराज की बात करें किशोर, तो वहां आज 30 लोगों की गिरफ्तारी की गई है, जिसमें जो विदेशी थे, जो 16 विदेशी जमाती थे, उन्हें शरण दी गई थी। थाईलैंड और इंडोनेशिया के जमाती थे, इंडोनेशिया के जमाती, इन सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। इलाहाबाद के यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर मोहम्मद शाहिद को भी गिरफ्तार किया गया, क्योंकि उन्होंने इन लोगों को शरण दी थी। तेरह शरणदाताओं को गिरफ्तार किया गया है। साथ ही उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की तरफ से जो एक प्लाज्मा थेरेपी की बात है, उसको सरकार की तरफ से कहा गया कि इसको ज्यादा बढ़ावा दिया जाए, ये ज्यादा कारगर हो सकता है। इसके अलावा अगर आप बात करें मेरठ या फिर देवबंद यानी सहारनपुर, वहां मरीजों की संख्या बढ़ी है। तो कुल मिलाकर यह है कि सरकार की तरफ से पूरे प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन अभी भी जमातियों की वजह से ये संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और हॉट स्पॉट के जो इलाके हैं वो 200 से ज्यादा हो गए हैं पूरे यूपी में। तो जिन छप्पन जिलों में छूट दी गई है उसको लेकर भी कवायद की जा रही है और जिन 19 जिलों में सख्ती बरती जा रही है वहां सौ प्रतिशत लॉकडाउन कर दिया गया है। हम जहां खड़े हैं ये भी लखनऊ का सबसे मशहूर इलाका है, दस नब्बे, यहाँ से पूरे राजधानी को जोड़ा जाता है। हमारे ठीक सामने मुख्यमंत्री आवास है, विधानसभा है, सचिवालय। तो कुल मिलाकर अगर उत्तर प्रदेश की बात की जाए किशोर, तो अभी भी स्थिति सामान्य नहीं है, क्योंकि लगातार कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़े, जिसमें 73 परसेंट के आसपास संख्या या तो जमात से जुड़े लोगों की है या जमात के लोगों के कांटेक्ट में आने वाले लोगों की है। ये एक सरकार के सामने बड़ी चुनौती है। हालांकि अब एक की जगह 16 लैब में जो टेस्टिंग है सरकार ने शुरू कर दी है, तो अभी भी 1200 का बहुत बड़ा आंकड़ा होता है। अगर बात करें तो लगभग 300 के आसपास आगरा का है, 150 के ऊपर लखनऊ का पहुंच गया है, मेरठ भी ज्यादा संख्या है, गौतम बुद्ध नगर की भी संख्या बढ़ी है। तो निश्चित तौर पर किशोर अभी भी चिंताजनक हालात बने हुए हैं उत्तर प्रदेश में।
चलिए अब मध्य प्रदेश का हाल जानते हैं। आपके यहाँ क्या हो रहा है मनोज? जरा छोटा बोलिएगा अजीत, जितना लंबा ना बोलिएगा।
किशोर, बड़ी दुखद खबर बिल्कुल ठीक है, दुख जो बड़ी दुखद का है 1500 के आसपास। इंदौर अभी भी मुसीबत का सबब बना हुआ है और जिस तरह से वहाँ पर जो इंस्पेक्टर की मौत भी इंदौर के ही अस्पताल में हुई थी और वहाँ पर आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। सेंटर की टीम भी आई है, स्पेशली क्रिटिकल जोन में इंदौर को माना गया है। एक खबर और है कि साथ ही साथ आज मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मुख्यमंत्री बनने के अट्ठाईस दिन बाद आज अपने कैबिनेट का पहला एक्सपेंशन किया, लेकिन जो तस्वीरें सामने आई किशोर, वो तस्वीरें कहीं भी एक अच्छा संदेश देने वाली नहीं मानी जा सकती, क्योंकि उन तस्वीरों में सोशल डिस्टेंसिंग तो मेंटेन हो रही थी, लेकिन ना ही राज्यपाल, ना ही मुख्यमंत्री, ना ही शपथ लेने वाले नए पाँच मंत्री, किसी के चेहरे पर ये मास्क, जो कि आप हमारा चैनल News 18 India, News18 की मुहिम है कि निकलना एक आज के दौर में, कोरोना के इस दौर में एक अपराध की कैटेगरी में आता है और उसके लिए बाकायदा सरकार ने आदेश निकाला था। तो किशोर, मंत्रिमंडल का एक्सपांशन हुआ और लगातार मध्य प्रदेश के जो मामले हैं, एक अच्छी खबर थी कि ढाई और भेजे गए हैं, उनके क्या रिजल्ट आते हैं, क्योंकि भोपाल, उज्जैन और इंदौर ये मध्य प्रदेश के बड़े हॉटस्पॉट हैं।
जनक, गुजरात गुजरात की क्या रिपोर्ट है, क्या हो रहा है गुजरात में अभी, रफ्तार कैसी है और क्या क्या खबरें आ रही हैं?
देखिए किशोर, गुजरात में एक चिंताजनक स्थिति जरूर बरकरार है। दो हज़ार छियासठ जितने मामले गुजरात में पाए गए हैं पॉजिटिव मामले, और उसमें से 1300 जितने मामले केवल और केवल अहमदाबाद के हैं। तो यहाँ आप समझ सकते हैं कि अहमदाबाद कितना बड़ा हॉटस्पॉट है और अब कर्फ्यू जिस तरीके से लगाया गया, बावजूद उसमें सख्ती अब बरतने की कहा गया है, तो आंकड़ा जो लगातार बढ़ रहा है, हालाँकि स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से है वो चूँकि सत्तर फीसदी अगर दो हज़ार केसेस सामने आए तो उसके सत्तर फीसदी जितने जो केसेस हैं खुद नगर निगम और बाकी जो संस्थाएं उन्होंने ढूंढे हैं, यानी लोगों के घर घर जाकर उन्होंने ये अप्रोच किया है और इसी के चलते आंकड़ा बढ़ा है। और कहा यह जा रहा है कि आने वाले दिनों में ये लगातार अब गिरता जाएगा, क्योंकि अगर एक व्यक्ति जो पॉजिटिव रहता है तो चौदह दिन में चार सौ जितना व्यक्तियों को संपर्क में पॉजिटिव कर सकता है। तो ये स्थिति न बने, इसके चलते मैक्सिमम सैंपलिंग हो रही है और उसके रिपोर्ट लिए जाए। वहीं दूसरी ओर इंडस्ट्री शुरू हो गई है, यहाँ पर तकरीबन चार हज़ार जितनी इंडस्ट्री शुरू हो गई, जो आज अश्विनी कुमार सीएमओ के जो सेक्रेटरी हैं उन्होंने कहा। उसके अलावा सत्ताईस अप्रैल से गुजरात में किसानों के लिए गेहूँ की खरीदारी शुरू होगी। जो मंडियाँ हैं एपीएमसी मार्केट और वहाँ पर वहाँ पर ये खरीदारी होगी, वो भी रजिस्ट्रेशन के साथ, जिसके चलते सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन बनाया जाए। और उसके अलावा जो बड़ी बड़ी बात ये यही है कि गुजरात में जो आंकड़ा बढ़ रहा है वो कहीं ना कहीं चिंता का विषय है। जो अलग जो अलग अलग राज्यों में जिस तरीके केंद्र की टीमें जा रही है, गुजरात में भी आई, लेकिन उन्होंने जिस तरीके से यहाँ काम हो रहा है उस पर उन्होंने संतोष जताया। जहाँ तक प्लाज्मा का थेरेपी का सवाल है, एक प्लाज्मा सक्सेसफुल हुआ है और आने वाले दिनों में प्लाज्मा थेरेपी से और कितनी जिंदगियां बचाई जाए इसको लेकर कोशिशें जारी है।
जी जनक, अब हम रुख करते हैं दिल्ली में क्या हो रहा है। प्रियंका, क्या सबसे बड़ी खबर क्या है?
जी किशोर किशोर, सबसे बड़ी खबर दिल्ली से ये है कि अब सफाई कर्मचारियों के मामले जो हैं वो सामने आने लगे हैं। राष्ट्रपति भवन की बात की जाए, लोकसभा सचिवालय की बात की जाए, और अभी ताज़ा खबर मिल रही है कि ईस्ट एमसीडी के एक कर्मचारी भी कोरोना पॉजिटिव हो गया। यानी कि एक ट्रेंड अगर हम बात करें तो आज और कल के बीच में सफाई कर्मचारियों का देखने को मिल रहा है। इससे पहले, इसके अलावा तमाम दिन में हम देख रहे हैं कि पुलिस वाले जो है वो भी कोरोना पॉजिटिव केसेस पाए जा रहे हैं। 2000 से ज्यादा केसेस दिल्ली भर में हो चुके हैं। क्वारंटीन जो, जो कंटेनमेंट जोन बनाए गए हैं वो चौरासी पहुंच गए हैं। रैपिड टेस्ट तमाम कंटेनमेंट जोन में धीरे धीरे दिल्ली सरकार शुरू कर रही है। कल भी नबी करीम इलाके में हुआ जहां पर सब कुछ नेगेटिव रहा, जितने रिजल्ट्स उनके लिए गए, और आज भी इस तरीके की रैपिड टेस्टिंग यहाँ पर चल रही है। लेकिन लगातार कंटेनमेंट जोन भी बढ़ते जा रहे हैं, जो कहीं ना कहीं चिंताजनक है। जी किशोर।
जी हाँ, तो दिल्ली में जी हाँ स्थिति बहुत अभी भी चिंताजनक बनी हुई है। उधर हाँ, बात करते हैं राजस्थान की। उधर राजस्थान में भवानी हमारे साथ जयपुर से जुड़ रहे हैं। भवानी, राजस्थान से तो रैपिड टेस्ट किट की भी खबरें आ रही हैं।
देखिए किशोर, राजस्थान के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि देश में सबसे पहले राजस्थान में रैपिड टेस्ट शुरू किया गया और राजस्थान में बंद हो गया। राजस्थान सरकार ने जो जांच की, अब तक ये माना है कि रैपिड टेस्ट से जो रिजल्ट है वो तकरीबन मात्र जो सही रिजल्ट आ रहे हैं वो 5.94 परसेंट आ रहे हैं, जबकि 90 परसेंट आना चाहिए। तो एक तरह से बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। चाइना से किट मंगाई गई है, आईसीएमआर को सूचित कर दिया गया। आगे भविष्य क्या होगा ये राजस्थान के किट के रिजल्ट पे पूरे देश भर में डिसाइड होगा कि रैपिड टेस्ट होंगे या नहीं होंगे। ये बड़ी खबर है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो जयपुर है वो सबसे बड़ा हॉटस्पॉट बनता जा रहा है और जयपुर में दिक्कत ये आ रही है कि अब जो सवाई मानसिंह अस्पताल है उसके डॉक्टर्स बहुत ज्यादा पॉजिटिव हो रहे हैं। आज चार डॉक्टर पॉजिटिव हो गए, अभी तक आठ डॉक्टर पॉजिटिव हो चुके हैं। ये थोड़ी सी चिंता की बात है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि भीलवाड़ा के अंदर, भीलवाड़ा जिसको तीन दिन पहले ही कोरोना मुक्त हो गया था, वहां आज चार केस फिर आ गए। तो ये बड़ी चिंता की बात है कि जिस भीलवाड़ा को रोल मॉडल मान रहे थे वहां पर वापस चिंता की बात होगी, इसलिए वहां पर सैंपल का काम फिर शुरू हो गया। चौथी बात यह कि राजस्थान में मंडियों में आज से खरीद, गेहूं की खरीद हो गई, सौ खरीद केंद्र शुरू कर दिए गए जिसके गेहूं की कमी नहीं हो। जी किशोर।
शुक्रिया भवानी आपका। उधर हम हरियाणा, हरियाणा में क्या हो रहा है मोहित? मोहित ऑडियो नहीं आ रहा आपका, आवाज, आवाज नहीं आ रही। महाराष्ट्र चलते हैं। महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में तो काफी स्थिति, मुंबई में क्या क्या कहा जाए, कंट्रोल में आ रही है दिवाकर?
बिल्कुल नहीं किशोर, जिस तरह से मुंबई में लगातार मामले बढ़ जा रहे बढ़े जा रहे हैं और सबसे महत्वपूर्ण खबर इस वक्त इसलिए है मुंबई की तरफ से, क्योंकि जिस धारावी को लेके सरकार की चिंता लगातार बढ़ती जा रही है, वहां पर अब मलेरिया की दवा हाइड्रा हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन जो दवा है उसका जो है परीक्षण किया जा रहा है। जो पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं उनके ऊपर जो सिम्टम्स मिलने के बाद क्वारंटाइन किए गए हैं उनके ऊपर, और साथ ही साथ जिन्हें परीक्षण किया जा रहा है कि क्या ये दवा जो है वो कोरोना का जिस तरह से जो है मामला लगातार बढ़ता जा रहा है मुंबई में, उसको देखते हुए क्या ये कारगर साबित हो सकती है। पंद्रह दिनों में जो एक समिति बनाई गई है वो जो रिपोर्ट है वो राज्य सरकार को सौंपेगी और इस कमेटी में जो एक्सपर्ट कमेटी के डॉक्टर्स हैं और बीएमसी के डॉक्टर्स हैं, ये दोनों जो है वो शामिल है। पंद्रह दिनों में राज्य सरकार को रिपोर्ट सौंपी जाएगी कि क्या ये दवा कारगर है मुंबई में, क्योंकि धारावी इस वक्त राज्य सरकार के लिए सबसे बड़ी मुसीबत बना हुआ है। पिछले पांच दिनों की बात करें तो इस इलाके में करीब 40 से 45 केस सामने आए हैं और रैपिड इस जो है रफ्तार से जो है वो केसेज लगातार बढ़ रहे हैं। तो ऐसे में प्राथमिकता जो है राज्य सरकार की वो धारावी पर है, लेकिन अगर पूरे महाराष्ट्र की बात करें तो मामला जो है वो 5000 के करीब पहुंच रहा है। चार हजार छह सौ छियासठ जो लेट, latest आंकड़ा है राज्य सरकार की तरफ जारी किया गया है, उसमें 5000 के करीब मामला पहुंच रहा है और उसमें 232 मौतें हुई हैं, लेकिन उसमें से करीब 80 फीसदी मौतें, एक सौ उनतालीस मौतें जो है वो महाराष्ट्र मुंबई में हुई हैं। तो जाहिर तौर पर मुंबई में आंकड़ा जो है वो 3000 को पार कर गया है और जब शाम को आज रिपोर्ट आएगी तब देखने वाली बात ये होगी कि आखिर कितनी वृद्धि दर्ज की गई है, क्योंकि हर दिन 300 साढ़े तीन सौ मामले लगातार मुंबई में बढ़ रहे हैं। और दूसरी तरफ आज सुबह एक दुखद खबर आई थी कि पुणे में एक और मौत हो गई है और पुणे में मौतों का आंकड़ा जो है वो इक्यावन पहुंच गया है किशोर। तो जाहिर तौर पर दुखद खबर और खास तौर पर जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों की निगाह इस वक्त महाराष्ट्र और मुंबई पर है, क्योंकि केंद्र सरकार ने कल ही माना था कि मुंबई में स्थिति में जो है वो कहीं ना कहीं खतरनाक होती जा रही है, गंभीर होती जा रही है और उसमें से कुछ इलाके ऐसे हैं जहां पर जो बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। सात सौ इकहत्तर कंटेनमेंट जोन यानी जो सात सौ इकहत्तर इलाके हैं वो सील किए गए हैं, भी जा रही है। किशोर।
आशिका के पास चलते हैं। आशिका, पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल की रिपोर्ट दीजिए।
आ, मैं सबसे पहले आपको ये कहूँ कि पश्चिम बंगाल में जहाँ की कोरोना के खिलाफ महायुद्ध होना था, वहां पर सेंटर और स्टेट के बीच में युद्ध चल रहा है। कल सेंटर की तरफ से दो इंटर मिनिस्टीरियल टीम्स को भेजा गया जो कि यहाँ पर जो हॉटस्पॉट है वहां जाकर के और निरीक्षण करने वाली थी, लेकिन इस पर गंभीर ऐतराज राज्य सरकार की तरफ से जताया गया और इस टीम को रोक दिया गया।
स्वयं मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री को चिट्ठी भी लिखी, ट्वीट का भी सिलसिला चला जिसमें ये कहा गया कि जब तक केंद्र सरकार की तरफ से ये साफ नहीं बताया जाता है कि इसकी जरूरत क्या है, औचित्य क्या है, तब तक ये जो टीम्स है इनको कहीं भी जाने नहीं दिया जाएगा। आज ये जो टीम्स है ये कोलकाता के गुरुसदय रोड पे बीएसएफ के गेस्ट हाउस में है, जिन्हें वहां से बाहर भी नहीं निकलने दिया जा रहा है। जो टीम के मुखिया है, डिफेंस विभाग के एडिशनल सेक्रेटरी हैं, उनका ये कहना है कि उनसे ये कहा गया है कि ये लॉकडाउन के दौरान वो कदम भी बाहर ना निकालें। उन्हें ये भी कहा है उन्होंने कि चीफ सेक्रेटरी से कल उनकी मुलाकात हुई थी, उनसे उन्होंने इच्छा जाहिर की थी कि जो भी हॉटस्पॉट्स हैं वहां पर उनकी टीमें जाएं और वहां पर क्या हालात हैं ये देखिए, इसके बाद अपनी रिपोर्ट जो है वो केंद्र को सौंपे और राज्य को भी बताएं क्या-क्या एहतियात बरतने हैं। हालांकि इसके बावजूद आज पूरे दिन इस टीम को बाहर निकलने नहीं दिया गया है। और आंकड़ों की बात करें तो आज के आंकड़े अभी तक आए नहीं है, लेकिन कल सबसे ज्यादा यानी कि 54, चौवन मामले सामने आए थे। करीब रैपिड टेस्ट कल से जब शुरू हुआ 424 रैपिड टेस्ट किए गए थे, जिनमें से 54 मामले पॉजिटिव आए थे। राज्य में पहले से ही मिठाई की दुकानें जो थी उनको खोला गया था, उनका समय बढ़ाया गया था, उसको वापस घटा करके आज उसे फिर सुबह 8 से लेकर के और 12 ही रखा गया है।
शुक्रिया आशिका आपका। आखिर में मोहित आपके पास चलते हैं, जल्दी से जरा हरियाणा की रिपोर्ट बताइए, आपका ऑडियो नहीं आ रहा था पहले।
देखिए, सुबह हरियाणा के गृह और स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने ट्वीट करके कुछ राहत भरी जानकारी दी है हरियाणा के लोगों के लिए। हरियाणा में जो रिकवरी रेट है, अभी 108 ही एक्टिव केस हैं हरियाणा में और उनका रिकवरी रेट छप्पन परसेंट से ऊपर चल रहा है, ये एक अच्छी बात है। दूसरी उन्होंने अच्छी बात ये कही कि अगर पूरे देश में साढ़े सात दिनों में मामले दोगुने हो रहे हैं तो हरियाणा में ये जो रेशो है वो करीब तेरह दिन का है। तो हरियाणा में अभी ऐसे लग रहा है कि स्थिति कंट्रोल में है, जो कंटेनमेंट जोन बनाए गए हैं वहां पर पूरे रिस्ट्रिक्शन रखे जा रहे हैं। लेकिन सुबह अनिल विज साहब से एक सवाल हमने जरूर किया कि हरियाणा में आपने कोरोना को तो कंट्रोल कर लिया, लेकिन जो इलीगल शराब है, मैं आपको आंकड़ा देना चाहूंगा जो बड़ी खबर है हरियाणा से कि 25 मार्च से जब से लॉकडाउन जारी हुआ है तब से रोजाना औसतन करीब 6000 बोतलें इलीगल शराब की पकड़ी जा रही हैं, अवैध रूप से लाई जा रही हैं। ये आ कहां से रही हैं? क्योंकि शराब के गोदाम बंद हैं, शराब की फैक्ट्रियां बंद हैं, तो ये सब कुछ सामान कहां से आ रहा है? इसका जवाब सरकार के पास नहीं है। हम उम्मीद कर रहे हैं थोड़ी देर में मिल पाएगा, लेकिन फिलहाल हरियाणा में हालात थोड़े से बेहतर लग रहे हैं। कोरोना की जो स्थिति है वो ऐसे लग रहा है कि अभी उस पर लगाम लगाई गई है और सरकार के हाथ से भी बात निकली नहीं है। जी किशोर।
शुक्रिया मोहित आपका, आप सभी का शुक्रिया। ये ग्राउंड रिपोर्ट हम समय समय पर लेते रहेंगे और थोड़ा सा और जो बड़ी खबरें हैं उनको और देखेंगे क्या क्या हो रहा है राज्यों में।